रायपुर नगर निगम वर्ष 2021 के स्वच्छ सर्वेक्षण में पूरे देश में छठवें स्थान पर है। आगे भी हम इसी श्रेणी में बने रहें, इसके लिए महापौर द्वारा लगातार कदम उठाए जा रहे हैं। इसके तहत आज नगर निगम द्वारा होटल संघ एवं मैरिज हॉल संघ के साथ बैठक रखी गई। इसमें स्वच्छता के लिए उन्हें जागरूक किया गया, साथ ही उनकी समस्याएं भी सुनी गई। महापौर एजाज ढेबर ने बैठक में शामिल हुए लोगों को स्वच्छता ऐप के बारे में भी जागरूक किया।
पहली बार है कि रायपुर टॉप 10 की श्रेणी में आया, छठवां नंबर हमें जो है, छठवां स्थान हमें मिला है। मगर जब हम छठवां आ सकते हैं तो हम पहला क्यों नहीं आ सकते? और पहले आने के लिए हमारे पास किन किन चीज़ों में कमी है, वो सब चीज़ों को निर्धारण करके उनका एक ब्लू प्रिंट तैयार करके, उनका एक रोड मैप तैयार करके हम लोग काम कर रहे हैं। और मुझे लगता है कि जिस तरीके से हमारी तैयारी चल रही है, जिस तरीके से अभी हम लोग ज़मीनी स्तर पे काम कर रहे हैं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है कि ये सब पहले ही हो जाना था। लोगों में अभी भी जागरूकता की कमी है, अभी भी लोगों में वो अवेयरनेस नहीं है जो नहीं है। जैसे हम इंदौर जाते हैं, इंदौर में देखते हैं कि कोई भी आदमी गुटखा खाता है तो वो जब तक कि वो गुटखा को, पॉलीथीन को अपने जेब में रख लेता है, रैपर को, जब तक कि उसको डस्टबिन नहीं दिखता। ये चीज़ की कमी रायपुर में अभी है, क्योंकि वो लोग सीधा गुटखा खाते हैं, बाहर फेंक देते हैं, उसके रैपर को बाहर फेंक देते हैं, पानी पीते हैं, बाहर फेंक देते हैं, वहाँ के लोग इंतजार करते हैं। तो ये जब तक के जन आंदोलन नहीं बनेगा, जब तक कि ये स्वच्छता लोगों तक नीचे तक नहीं पहुँचेगी, तब तक मुझे नहीं लगता कि हमारा जो उद्देश्य है, जो हम पहला जहाँ जहाँ हम चुके हैं, जो जो हमारे नंबर जिसमें कम हुए हैं, तो उसको लेकर हम तैयारी कर रहे हैं। और आने वाले समय में मुझे पूरा भरोसा है कि हम जिस तरीके से अभी हम लोग अपनी रोड मैप बनाए हैं, उसमें हम नंबर 1 आएंगे।
आज जो महापौर के द्वारा जो भी कार्य योजना बनाई गई है, उसको आप आगे कैसे एग्जीक्यूट करने वाले हैं?
जैसे कि माननीय महापौर जी ने कहा है कि स्वच्छता को लेके, जैसे वो दिल्ली गए थे, उन्होंने काफ़ी सारी चीज़ें बताई, अभी उनका सफ़र बताया कि हम दिल्ली गए, हम देखा कि भाई इंदौर नंबर 1 है तो हम क्यों नहीं आ सकते। आज हम 6वें नंबर पे आ चुके हैं। और होटल और रेस्टोरेंट और होटल रेस्टोरेंट एसोसिएशन का सचिव होने के नाते मैं सारे होटल रेस्टोरेंट मैरिज हॉल से आग्रह करूंगा कि प्लास्टिक का उपयोग बंद करें और वेस्ट कंपोजिट मशीन्स लगाएं और प्रॉपर तरीके से हमारे शहर को, जैसे कि जो शहर जितना महापौर जी का है, जितना और लोगों का है, वो सबका शहर है, रायपुर किसी अकेले आदमी का शहर नहीं है। तो सभी लोगों को हाथ से हाथ मिला के स्वच्छता को लेके इसमें जागरूक होना चाहिए। और मैं बिल्कुल आग्रह करूंगा लोगों से कि वैसा काम हो, और जो महापौर जी जिस मुहिम को चलाना चाहते हैं वो बहुत अच्छी मुहिम है और उसमें उनका साथ दिया जाए।